स्वागत आप सबका लंकन प्रीमियर लीग के अंदर। मैच यहाँ पे Dambulla Giants versus Colombo Stars के बीच में जो खेला जाएगा Hambantota पे। मैच टाइमिंग दोपहर के तीन बजे। तो आपको एक और बहुत बढ़िया मैच मिल सकता है ये फैंटेसी यूजर्स के लिए। आपको पता है दोनों टीम्स ने अपना एक एक मैच खेल लिया है, तो दोनों टीम्स का प्लेयर रोल पता चल चुका है हर प्लेयर का कि कौन सा प्लेयर का क्या रोल है, कौन डेथ में डाल रहा है, कौन स्टार्टिंग ओवर में डाल रहा है, बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा। तो एक बहुत बढ़िया मैच हो सकता है प्लेयर रोल को देखते हुए। तो वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखना, एक बेहतरीन मैच आपके लिए बन सकता है, अच्छी टीम आपके यहाँ पे बन जाएगी अगर आप वीडियो पूरा देखते हो बिना स्किप करे। अब देखें टेलीग्राम से जुड़े इसका फायदा क्या है। टेलीग्राम के ऊपर लाइनअप्स के बाद कोई भी फर्दर अपडेट्स आती है ना तो 30 मिनट पहले लाइनअप्स आउट होते हैं, और लंकन प्रीमियर लीग के अंदर तो 15 मिनट पहले लाइनअप्स आउट होते हैं। तो यूट्यूब पे अपडेट देना मुश्किल होता है, तो मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। जुड़ना कैसे है, टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे pitch report के बारे में बात करते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इस वेन्यू के ऊपर लास्ट मैच कल ही खेला गया था रात को। मैच था वहां पे गैल ग्लेडिएटर्स वर्सेस कैंडी फॉल्कन्स के बीच में, तारीख सात दिसंबर थी। तो यहाँ पे जो पिच रहेगी मेरे हिसाब से इस मैच में फ्रेश पिच का इस्तेमाल किया जा सकता है। पिछले मैच के अंदर यूज्ड पिच में मैच हुआ था, तो लग ये रहा है इस मैच के अंदर इस स्टेडियम के ऊपर ना टोटल पांच पिचेस है। अभी आपको मैं फोटो दिखाऊंगा। तो इस मैच में मोस्ट ऑफ द चांसेस है कि फ्रेश पिच का इस्तेमाल किया जाएगा। और इस वेन्यू के ऊपर इस सीजन में अभी तक कितने मैचेस में, चार मैचेस में। तो अपन देखते हैं कि वो चार मैचेस के अंदर इस वेन्यू के ऊपर किस तरह से रन बने थे। तो ये देखिए आप, 121 बना लास्ट मैच के अंदर आठ विकेट गवा के। फिर जो दिन में मैच हुआ था कल, उसमें भी 121 बना। स्ट्रेंज बात देखो, कल 121 ही बना था, ठीक है, नौ विकेट गवा के। उससे पहले एक सौ निन्यानवे बना था एक विकेट गवा के, उससे पहले एक बना, और ये फिर ये 201, 210, 188 ये लास्ट ईयर बना था। तो इस साल चार मैच में चारों मैच थोड़े से एवरेज ही गए, मतलब 140 के आसपास स्कोर्स बना है। इतनी फ्रेश पिच और इतनी बढ़िया पिच नहीं लगी मेरे को रन स्कोरिंग वाली, और बाउंड्री छोटी थी। प्लेयर अगर अच्छे से शॉट्स खेलते हैं तो क्वालिटी ऑफ रन यहाँ पे बनता है और क्वालिटी ऑफ शॉट्स देखने को मिलता है। और पहली पारी के अंदर औसत यहाँ पे आठ से सात विकेट गिरे हैं अभी तक इस लंकन प्रीमियर लीग के अंदर इस साल। अब देखें इस वेन्यू के ऊपर जो टीम है Dambulla Giants ग्यारह मैच खेल चुकी है, इस वेन्यू के ऊपर छह मैच जीती है और यहाँ पे पांच मैच हारी है। वहीं Colombo Stars यहाँ पे ग्यारह मैच के लिए सेम फॉर Colombo Stars छह मैच जीती है और पांच मैच हारी है। अब देख सकते हैं इस वेन्यू के ऊपर जो टीम बैट फर्स्ट करती है पांच मैच जीती है, जो टीम यहाँ पे चेस करी है ना तीन मैच जीती है। तो ध्यान देना है कि यहाँ पे ज्यादातर टीम्स बैट फर्स्ट करना पसंद करती है टॉस जीत के। अब देखते हैं लास्ट आठ मैचेस में क्या हुआ था। विकेट कॉलम को देखते हैं तो लास्ट आठ मैच के अंदर पे पेसर्स ने पचपन विकेट निकाला है। पहली पारी में तीस है, दूसरी पारी के अंदर पच्चीस है। राइट आर्म पेसर्स 44 विकेट है, लेफ्ट आर्म पेसर का ग्यारह विकेट है। स्पिनर्स की बात करते हैं, मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूँ, आपको अच्छे से दिखेगा। तो स्पिनर्स देखते हैं, थर्टी नाइन विकेट्स है यहाँ पे स्पिनर्स के लास्ट आठ मैच के अंदर इस सीजन के अंदर भाई साहब स्पिनर्स का बोलबाला रहा है, चीज ध्यान देनी है। स्पिनर्स इस सीजन के अंदर LPL 2022 के अंदर सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस उनका रहा है। अब देखें यहाँ पे पहली पारी के अंदर पंद्रह विकेट है स्पिनर्स का, दूसरी पारी के अंदर चौबीस विकेट है। तो दूसरी पारी में तो स्पिनर्स को तो लेना ही है पेसर के ऊपर, पर पहली पारी में पेसर ज्यादा इंपॉर्टेंट है और स्पिनर्स थोड़े से इंपॉर्टेंट है पहली पारी में। ऑफ स्पिनर्स का ग्यारह, लेग स्पिनर्स का उन्नीस, लेफ्ट आर्म चरमन का एक जो नूर अहमद ने निकाला था, और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का आठ विकेट है। अब देखते हैं जो लास्ट मैच हुआ था तो उसके अंदर दस विकेट पेसर का था, तीन विकेट वहां पे स्पिनर्स का था। कल हुआ था ना शाम को, जिसके अंदर आ, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया था वहां पे जहूर खान ने, कैलोस ब्रथफोर्ड का चार विकेट हॉल था वो। पिच देख सकते हो आप, इस तरह से पिच दिखती है, बढ़िया पिच है, देखने में बहुत अच्छी पिच लगती है, पर रन इस पे ज्यादा नहीं बने अभी तक। मेरे हिसाब से बढ़िया ट्रैक है, बॉल अच्छी गति से बैट के ऊपर आती है, पर यहाँ पे बॉल अच्छा खासा घूमी है। अब देखते हैं कि यहाँ पे आ, जो मैचेस हुए थे कल उसके अंदर क्या देखने को मिला था, विकेट्स कौन से एरिया पे गिरे थे। जो तेज गेंदबाज पीछे गेंद डालते हैं, शॉर्ट गेंद डाल रहे थे, उनको ज्यादा विकेट मिल रहे थे। क्लियरली आप देख सकते हो शॉर्ट बॉल से आठ विकेट निकाले गए थे, ठीक है, और लेंथ वाली बॉल पे तीन विकेट। जिनके पास बॉल पटकना आता है, जिनको अच्छे से इस्तेमाल करना, ब्रैथवेट क्या करते हैं, ब्रैथवेट बॉल को पटकते हैं। अगर आपने देखा उनके पास हाइट है, लगता है पहले माले से बॉल आ रही है, फर्स्ट फ्लोर से इस तरह से बॉल आती है पूरी, तो उनकी बॉल ऐसे गिरने के बाद चढ़ती हुई आती है, एक्स्ट्रा बाउंस लेती हुई आती है। तो ऐसे बॉलर्स को आपको प्रीफर करना है जो शॉर्ट बॉल डालते हो। इस वेन्यू के ऊपर पेसर्स ने शॉर्ट बॉल से डोमिनेट करा अभी तक जितने मैंने मैचेस देखे हैं सारे। और स्पिनर्स यहाँ पे भाई साहब जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स होते हैं ना, वो यहाँ पे तहलका मचा रहे हैं। उनका बॉल देखो कितना कितना घूमता है। कल मैं देख रहा था चार डिग्री बॉल घूमी थी धनत, जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर थे। उससे पहले धनत वेलालेक की यहाँ पे 3.9 डिग्री घूमी थी, पर कल के दिन वेलालेक ने बॉलिंग नहीं करी थी, पर दूसरे स्पिनर्स ने चतुरंगा डिसिल्वा ने जब डाला था चार डिग्री बॉल घूमी थी। सोचो आप कितना होता भाई साहब, इतना इतना बॉल घूम रहा था, इतना इतना, सोचो आप, ठीक है। तो यहाँ पे स्पिनर्स को भी मदद मिल रही है, ये चीज़ ध्यान देनी है। और इतनी पिचेस है यहाँ पे, पिच वन टू थ्री फोर five इस तरह से पिच बनी है। स्टेडियम का व्यू है ये, वेदर फोकास एकदम बढ़िया लग रहा है, बारिश के नो परसेंट जीरो परसेंट चांसेस है। न्यूज़ तो कोई बड़ी नहीं आ रही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अब देखते हैं दोनों टीम्स ने आपस के अंदर लास्ट पांच मैचेस में क्या करा है। Dambulla Giants चार जीती है, Colombo Stars एंजेलो मैथ्यूज एक जीते हैं। चलते हैं यहाँ पे किसकी तरफ, लाइनअप्स की तरफ। Dambulla Giants की बात करेंगे, अच्छी टीम है यार, थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग लगती है देखने में। जॉर्डन कॉक्स पिछले मैच में बहुत अच्छी पारी खेले थे, ओवरसीज प्लेयर इंग्लैंड से आते हैं। यहाँ पे आपको डैनियल दिखेंगे, लेफ्टी बैटर है, राजा पक्षा, सिकंदर राजा, शनाका, रमेश मेंडिस, चतुरंगा डिसिल्वा, मधुशन्ना दिखेंगे आपको लहरू और पॉलवन मैक्रीन, नूर अहमद, लहरू कुमार। हमें देख के शौक था यार, आपने प्रमोद मधुशन को कैसे बाहर कर दिया। ये श्रीलंका खेलता है भाई साहब, श्रीलंका, सोचो आप, ये तो इंजर्ड है, ये कारण होगा वरना कोई और कारण नहीं है। हैदर अली भी बाहर थे पिछले मैच में, तो यार अलग ही लेवल की चीज़ें करते हैं टीम वाले। मैं वो देख के ज़्यादा बड़ा शौक था कि यहाँ पे और भी प्लेयर्स को नहीं खिलाया, इतने अच्छे अच्छे प्लेयर्स इस टीम के पास, उनको भी नहीं खिलाया गया था। नीचे सारे बेंच प्लेयर्स हैं। अब कोलंबो स्टार्स की बात करते हैं। एंजेलो मैथ्यूज डिक्वेला यहाँ पे ओपन करते हैं। एंजेलो मैथ्यूज का रोल बहुत अच्छा है, एक दो ओवर डालते हैं, कैप्टनसी कर रहे हैं और ओपनिंग करने आते हैं, captain leading from the front का काम कर रहे हैं ये, पर वो ऐसा परफॉर्मेंस आया नहीं, वो बात अलग है, पर प्लेयर अच्छा है। असालंका, रवि बोपारा, डी, फिर यहाँ पे चांदीमाल, बैनी हॉवल, डोमिनिक ड्रेक्स, कीमा पॉल, सुरंगना लकमल, कासुन रचिता, जेफरी वंडर सबको खेलते हुए दिखेंगे। चलते हैं यहाँ पे किसकी तरफ, स्टैट्स की तरफ। ये प्लेयर रेटिंग है, हर प्लेयर के बारे में आपको पता चलेगा इस वीडियो के अंदर। तो पिछले मैच के अंदर जॉर्डन कॉक्स का रोल क्या था, ओपनिंग करने आए, पावर प्ले के अंदर धोखे गए थे, ठीक है। हेड टू हेड के अंदर इसका परफॉर्मेंस नहीं है। टी ट्वेंटी के अंदर फिफ्टी टू मैच में एक हजार रन है और वेन्यू के ऊपर एक मैच में फोर्टी थ्री रन है। फॉर्म देंगे लास्ट मैच में फोर्टी थ्री, चौंतीस, अठारह, ग्यारह, दो, नौ, बत्तीस, इकसठ नाबाद। Shevon Daniel T twenty career के अंदर आठ मैच में एक सौ अट्ठासी रन से, पिछले मैच के अंदर उन्नीस बनाया था भाई साहब ने, याद रखना आपको। आते हैं यहाँ पे राजा पक्षा, इसने हेड टू हेड के अंदर पांच मैच में तिहत्तर रन करा है, बैट फर्स्ट दो है, चेस के ऊपर सैंतीस नाबाद तैंतीस एक है। वेन्यू के ऊपर तेरह मैच में दो सौ सैंतीस रन चौबीस की औसत है, बैट फर्स्ट इकतीस, पच्चीस, इक्कीस, एक, अठारह, चेस के ऊपर चालीस, सैंतीस नाबाद तैंतीस, चौदह, बारह, पांच, एक है। फॉर्म की बात करते हैं, यहाँ पे इनका ठीक ठाक फॉर्म रहा है, प्लेयर अच्छा है और रोल क्या है, आते अटैक करके खेलता है। चलते हैं यहाँ पे सिकंदर राजा, लास्ट मैच में टू डाउन आए थे, दो ओवर डाला था, इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। टी ट्वेंटी करियर के अंदर आप देख सकते हो अच्छे आंकड़े, इस साल इनका फॉर्म अच्छा रहा है, पर अभी हाल ही के अंदर खेलने गए थे कहाँ पे, Abu Dhabi T ten league, तब से उन्होंने अपना फॉर्म खो दिया। सही कह रहा हूँ मैं, उन्होंने अपना फॉर्म वहां पर खोया है। मैंने इनको फॉर्म लेते हुए जरूर देखा है और खोते हुए भी देख लिया मैंने। इनका Abu Dhabi T ten league के अंदर इतना परफॉर्मेंस नहीं आया था। प्लेयर बहुत अच्छा है और इसका रोल भी अच्छा है इस मैच के अंदर, प्लेयर रोल इंपॉर्टेंट होता है तो इनका रोल अच्छा है इस बार। शानाका, फिर ये भी कप्तानी कर रहे हैं, एक दो ओवर डालते हैं, गेंदबाजी करते हैं, बैट भी करने आते हैं। इनका हेड टू हेड के अंदर चार मैच में एक विकेट है और विद the bat एक सौ अड़तीस रन है। बैट फर्स्ट छप्पन, अड़तीस, अट्ठाईस, नाबाद सोलह। वेन्यू का भी अच्छे आंकड़े हैं, दस मैच में टू एटी फोर रन, छत्तीस की औसत है। फॉर्म भी ठीक रह रहा है इनका, प्लेयर अच्छा ही है, मस्ट पिक की लिस्ट में आता है मेरे लिए। रमेश मेंडिस पिछले मैच में गेंदबाजी नहीं करी थी, मैं देख के शौक था, गेंदबाजी करनी चाहिए थी ये, क्योंकि एक स्पिनर है, फिंगर स्पिनर है, बॉल इनकी घूमती है। तीन मैच में दो विकेट आठ रन हेड टू हेड के अंदर कोलंबो स्टार्स के खिलाफ, वेन्यू के ऊपर दस मैच में साठ रन से लगभग। फॉर्म पिछले मैच में दस बनाया था भाई ने। चलते हैं यहाँ पे चतुरंगा डिसिल्वा की तरफ, ये वेनंदो सरंगा के भाई है, तीन मैच में एक विकेट है इसका। हेड टू हेड के अंदर बॉल फर्स्ट एक मैच में जीरो, बॉल सेकंड दो मैच में एक विकेट है, दो बार विकेट लग गए हैं। वेन्यू के ऊपर बारह मैच में चार विकेट है। फॉर्म देखें तो ठीक रहा, इतना खास फॉर्म नहीं रहा, पर ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है। इस वेन्यू के ऊपर सबसे ज्यादा टर्न मिला किसको, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स को। लहरू मधुशना का आएंगे यहाँ पे, तीन रन है टूडे के अंदर एक मैच के अंदर, इतना कोई इनका रोल मुझे लग नहीं रहा, इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं लग रहे। पॉलवन मैकरीन अच्छे प्लेयर है, पिछले मैच में दो डाला था, कुछ सत्रह रन दे दिया था उसने, विकेटलेस गए थे लास्ट मैच के अंदर। फॉर्म इनका इस साल अच्छा रहा, वर्ल्ड कप के अंदर बहुत अच्छे दिखे थे, पर इन्होंने अपना पहला मैच खेला श्रीलंका के अंदर, तो ये थोड़े से अनलकी भी थे, कई बार इनसाइड एज लग के बॉल स्लिप के बगल में से जा रही थी, जो कैचिंग स्लिप होती है वहां से, शॉर्ट थर्ड मैन जिसको आप जानते हो ज़्यादा बेहतर तरीके से, मैं उसको बोलता हूँ फ्लाइंग स्लिप, ठीक है, या फ्लाइंग थर्ड मैन भी बोल सकते हो। हेड टू हेड की बात करते हैं, दो मैच के अंदर जीरो विकेट है लहिरू कुमारा का। बड़ी बात क्या, दोनों बार बॉल सेकंड करा था, इस वेन्यू के ऊपर भी इसने बॉल सेकंड में कुछ नहीं करा। अगर लहिरू कुमारा बॉल सेकंड करते हैं, ड्रॉप कर देना टीम से, पिछले मैच में भी वही बात अगर आपने देखा हो तो बॉल फर्स्ट में दो मैच में दो विकेट है, तो इनका ये रहा है प्योर बॉल फर्स्ट वाला बॉलर है, डेथ ओवर को पसंद करता है, ऐसे सिचुएशन को पसंद करता है जहाँ पे प्लेयर्स अटैक करने को देखते हो। नूर अहमद हेड टू हेड के अंदर दो मैच में दो विकेट है, वेन्यू के ऊपर एक विकेट है। टॉम एबल को यार नहीं खिलाया पिछले मैच में, देख के शौक था, या तो अवेलेबल नहीं होंगे, ये कारण हो सकता है। डग आउट की तरफ दिखाया था पर उनको टॉम एबल दिखे नहीं थे वहां पे। ये प्रमोद मधुशन को भी नहीं खिलाया यार, इतना बढ़िया प्लेयर है ये। हैदर अली ठीक है, इनका फॉर्म कैंसिल रहा है, इनको नहीं खिलाया तो भी बात सही है वो तो। चलते हैं हम किसकी तरफ, यहाँ पर स्टार्टिंग और कौन डालेगा, रुक जा एरोप्लेन डट जा। स्टार्टिंग और पॉलवन मैकरिन, लहिरू कुमारा, चतुरंगा डिसिल्वा। डेथ के अंदर पॉलवन मैकरिन, लहिरू कुमारा, दर्शन सनागा। अब चलते हैं एरोप्लेन की तरफ, इसने उड़ान ले ली। अब देखते हैं हेड टू हेड की तरफ, तो तीन मैच के अंदर इकसठ रन है एंजेलो मैथ्यूज का हेड टू हेड के अंदर और दो विकेट है। ये प्लेयर मेरे को अच्छा लग रहा है इस मैच के अंदर, क्यों ओवर्स डाल रहा है पहले ओवर ये डालता है भाई, बोलता है मैं पहले बॉल लूंगा, ठीक है, जाके अंपायर को बोलता है बॉल दे दे मेरे को। ओपनिंग करने जाता है तो भाई ये कहता है मैं बैट स्ट्राइक लूंगा सबसे पहले, तो ये बोलते हैं इसको अपन क्या, captain leading from the front. ये अच्छी चीज भी होती है, पर आप ऐसा परफॉर्मेंस दोगे तो टीम और ज्यादा अपलिफ्ट होगी, ठीक है, ये अच्छी चीज है। कैप्टन खुद आके कह रहा है कि मैं पहले गेंदबाजी करूंगा, मैं पहले बल्लेबाजी करूंगा, तो अच्छी चीज है। ये बताऊँ क्या क्या चाहते हैं, मैं आपको सही बताऊँ तो एंजेलो मैथ्यूज चाहते हैं कि अभी अपने भारत के अंदर ओडीआई वर्ल्ड कप है, ये चाहते हैं कि वो इसका हिस्सा बने, क्योंकि इनकी उम्र भी हो चुकी है ज़्यादा, तो ये चाहते हैं कि मैं इस वर्ल्ड कप को अच्छे से फिनिश करके जाऊँ अपने देश के लिए, मिडल ऑर्डर का अच्छा बैटर बनूँ, तो ये परफॉर्मेंस देना चाहते हैं, टीम में वापसी बनाना चाहते हैं, इसलिए ओपनिंग कर रहे हैं, गेंदबाजी में भी ओपनिंग कर रहे हैं, बल्लेबाजी में भी ओपन कर रहे हैं। तो मैंने आपको इनका बता दिया, ये चाहते हैं कि ये इंप्रेस करे, ये पूरी अपॉर्चुनिटी ले रहे हैं, मतलब हर मौका ढूंढ रहे हैं कि मैं परफॉर्मेंस दूँ। वेन्यू के ऊपर सत्रह मैच में एक सौ अस्सी रन है, सात विकेटें हैं। चलते हैं यहाँ पे किसकी तरफ, डिक्वेला एक्स प्लेयर है, वेन्यू के ऊपर बारह मैच में तीन सौ रन है। चरिता सलंका चार मैच में उन्नीस रन है, हेड के अंदर चौंतालीस स्टैट्स हैं। वेन्यू के ऊपर छह मैच में इकहत्तर रन है, तो वेन्यू पे भी कोई खास स्टैट्स नहीं है और हेड टू में भी नहीं है, फॉर्म भी इनका इतना खास नहीं, सही कहूँ तो मैं। रवि बोपारा बस पिछले मैच में इसने थर्ड ओडीआई के अंदर अगेंस्ट अफगानिस्तान अस्सी रन की पारी खेली थी, बस वो एक अच्छा मैच था इनका। रवि बोपारा भाई साढ़े चार सौ मैचेस खेले इसने टी ट्वेंटी के अंदर, ढाई सौ विकेट्स हैं और आठ हज़ार रन है। प्लेयर अच्छा है, पर इसका रोल पिछले मैच में था आते अटैक करना, नीचे down the order power play में आ गया था ये, गलत शॉट खेल के आउट हो गया था जहूर खान के। वो गेंदबाजी तो करी नहीं थी। चंदीमाल भी बहुत नीचे आ रहे हैं, पांच मैच के अंदर 96 रन है टूडे के अंदर, मेरे को लग रहे हैं इंपॉर्टेंट रहेंगे ये अगर ओपन नहीं करते हैं तो। बैनी ओवल टी ट्वेंटी करियर के अंदर एक सौ अठहत्तर मैच में वन एटी थ्री विकेट्स हैं, अच्छा गेंदबाज है, वेरिएशंस करता है। एक ओवर के अंदर भाई साहब कितनी वेरिएशंस कर लेता है, मैं दिखाऊं आपको, एक मिनट रुको चलो। तो ये पूरा मेरा डेटाबेस रहता है, इसके अंदर मैं हर चीज लिख के रखता हूँ। बैनी ओवल के वेरिएशंस देखिए, पहली बॉल इसने ऑफ कटर डाली थी मैच में, फिर लेग ब्रेक डाली, फिर गूगली डाली, सिम अप डाली, नकल बॉल डाली। इसके पास एक ओवर के अंदर इतने पिटारे में इसके पास इतनी बॉल्स है, कभी नकल डालेगा, कभी ऑफ कटर, कभी लेग कटर, कभी गूगली डाल देगा, कभी सिम अप डाल देगा, इतने वेरिएशन है कि जितने परसेंट देगी उतनी कम बंदेगी, ठीक है। तो ये मेरा पूरा डेटाबेस रहता है, इसके अंदर मैं हर चीज़ अपडेट करके रखता हूँ। आपको मैंने पहले बताया भी है, जिसमें जॉन डेविस पे मैच हुआ, मैं सब अपडेट कर देता हूँ उसके अंदर। ये देखिए आप यहाँ पे कि एवरेज सी मूवमेंट कितना हुआ था पावर प्ले के अंदर, 1.5 डिग्री हुआ था। कोलंबो स्टार्स के गेंदबाज ने अच्छा बॉल स्विंग करवाया था। तो हर चीज़ की मैं अपडेट रखता हूँ। एक और फोटो मेरे पास ये भी अपन देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा टर्न किसको देखने को मिला था पिछले मैच में, वेलेंगे को मिला था 3.9 डिग्री वेलेलेक को। फिर यहाँ पे इस तरह से हर चीज़ देखता हूँ मैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट होती है, मेरे को खुद को कॉन्फिडेंस मिलता है सारी डेटा देख के। बैक टू द बेसिक्स फिर से चलते हैं यहाँ पे बैनी ओवल की तरफ। तो आप देख सकते हो ये अपने डोमिनिक ड्रैक्सन का रोल भी अच्छा है, बैट से रन बना सकते हैं, विकेट्स भी निकालते हैं। डेथ ओवर में इसने गेंदबाजी करी थी पिछले मैच में। कीमा पॉल पिछले मैच में दो ओवर के अंदर कुछ छब्बीस रन दे दिया था। प्लेयर अच्छा है, बस दिक्कत क्या है, फॉर्म कंसर्न रहा है इसका हमेशा, आप देख सकते हो चाहे तो, ठीक है। विद द बैट ज़्यादा अच्छा कर रहा है ये, ओपनिंग करा लो भाई से। कसुन रचिता मैं देख के शौक था, पिछले मैच में उसको खिलाया नहीं था, अच्छा प्लेयर है, एक्स प्लेयर रह चुका है ये <clears throat> डम्बुला का। वेन्यू के ऊपर छह मैच में छह विकेट है, फॉर्म आप देख सकते हो लाजवाब है भाई का। नेक्स्ट प्लेयर आते हैं यहाँ पे अपने जेफरी वंडर से, ये भी लास्ट मैच में नहीं खेला था, श्रीलंका का रेगुलर प्लेयर है ओडीआई वगैरह का, खिलाओ इसको। तीन मैच में चार विकेट है हेड टू हेड के अंदर, वेन्यू के ऊपर दो मैच में एक विकेट है। प्लेयर अच्छा है, मस्ट भी हो सकता है, खेलता है तो स्पिन यहाँ पे वैसे हो रही है बॉल। सुरंगा लकमल ये भी खेल सकते हैं अगर कासुन रचिता नहीं खेलते हैं तो। चार मैच में पांच विकेट है, वेन्यू के ऊपर ग्यारह मैच में बारह विकेट है। पिछली बार विकेटलेस गए थे पर रोल अच्छा था, स्टार्टिंग में दो डाला, डेथ में दो डाले थे इसने, ठीक है। चलते हैं यहाँ पे रोमरियो शेफर्ड, करीम जनत पता नहीं कहाँ चले गए। नवीन भी यहाँ पे एक अच्छा प्लेयर है, ये सब खेलते हैं ना, इंपॉर्टेंट हो सकता है। रोमरियो इंपॉर्टेंट हो सकता है, नवीन खेलेगा तो इंपॉर्टेंट हो सकता है, करीम जनत थोड़े से इंपॉर्टेंट इतने नहीं। चलते हैं यहाँ पे किसकी तरफ, स्टार्टिंग और एंजेलो मैथ्यूज, डोमिनिक ड्रेस, कसुन रचिता तो सुरंगा लकमल। डेथ के अंदर डोमिनिक ड्रेस, कीमो पॉल, कसुन रचिता या फिर सुरंगा लकमल, सुरंगन, ठीक है। मैचअप्स की बात करते हैं तो जिसका आगे मैंने स्टार मार्क किया इसका मैचअप नहीं है, मतलब आउट ही नहीं हुआ किसी रेगुलर बॉलर के सामने। Jordan Cox versus Benny Howell, आठ गेंद पांच रन एक बार आउट किया हुआ है।
चलते हैं यहाँ पे किसकी तरफ, एक मिनट मैं आपको करेक्शन देना चाहूंगा। ये जो मैचअप है ना, ये टॉम एबल का है, ये दिख रहा है आपको, बैनी हॉल के सामने आउट में। जॉर्डन कॉक्स का ये वाला मैचअप है, आई थिंक वो डिजाइनर ने क्रॉस कर दिया, पर मेरे को सारे स्टैट्स याद रहते हैं क्योंकि मैं स्टैट्स खुद निकालता हूँ, मेरे दिमाग में बैठे रहते हैं। तो जॉर्डन कॉक्स का ऊपर वाला है, किसी के सामने आउट में है, और टॉम एबल बैनी हॉल के सामने आउट है, ऑप्शन के सामने फंसते हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्लेयर यहाँ पे अपने आते हैं राजा पक्षा, इनका करेक्ट है, रमोरी शेफर्ड के सामने आउट में, सात गेंद में आठ रन बना के, कौशन रचिता के सामने बारह गेंद इकतीस रन एक बार आउट में, और यहाँ पे सिकंदर राजा किसी के सामने आउट नहीं हुए। दसुन शानाका वर्सेस धनंजय लक्ष्मण ने मैचअप होता है, तीन बार आउट किया है यहाँ पे दसुन शनाका को धनंजय लक्ष्मण ने, दो बार पहली पारी में। नवीन ने अठारह गेंद में छब्बीस रन देके एक बार आउट किया हुआ है। डोमिनिक ड्रेक्स चौबीस गेंद उनतीस रन दो बार आउट किया हुआ है। नेक्स्ट प्लेयर यहाँ पे आते हैं अपने दूसरी टीम Colombo Stars के एंजेलो मैथ्यूज किसी के सामने आउट नहीं हुआ है। डिकवेला वर्सेस लहिरू कुमारा, जी आप सही सुन रहे हो, पांच गेंद ग्यारह रन दो बार आउट किया, दोनों बार पहली बारी में। नूर अहमद ने एक बार आउट किया हुआ है। नेक्स्ट प्लेयर आते हैं असालंका वर्सेस चतुरंगा डिसिल्वा, एक बॉल जीरो रन। रमेश मेंडिस ने भी एक बॉल जीरो रन देके आउट किया है। पॉलवन मैकलिन ने वर्ल्ड कप में आउट किया था, नौ बॉल में आउट रन देके। Ravi Bopara left arm orthodox के सामने फंसते हैं। Chaturanga de Silva quality left arm orthodox spinner है। चांदीमाल का भी किसी पर्टिकुलर बॉलर के सामने मैचअप नहीं है। कॉमन कैप्टन सिकंदर राजा, एंजेलो मैथ्यूज, तो दो को ही बनाना है, अलग जाना है। एंजेलो मैथ्यूज, सिकंदर राजा, दसुन शनाका, बैनी हॉवल। बैनी हॉवल क्यों मिडिल ऑर्डर में बैट करते हैं और तीन ओवर तो डालते हैं, चार ओवर भी डाल सकते हैं। डोमिनिक ड्रेक्स अलग है, लहिरू कुमार डिफरेंशियल है, जॉर्डन कॉक्स एकदम डिफरेंशियल है। अब बात करते हैं, अगर आपको स्टैट्स चीजें मैंने वीडियो में सारे दिए हैं तो आप जाइए, अपना ऐप है, मोबाइल ऐप Stats Guruji नाम से गूगल प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा, आप इंस्टॉल कर सकते हो। वहाँ पे सारे स्टैट्स मैं दे देता हूँ आपको, लास्ट मिनट में अपडेट चाहिए रहती है तो ये जो स्टैट्स मैंने वीडियो में दिया सारे वही वहाँ पे मिलेंगे आपको। अगर वह ऐप डाउनलोड नहीं करना, दिक्कत आ रही है, वेबसाइट भी जाइए Stats Guruji डॉट कॉम करके अपनी वेबसाइट है। टीम्स की बात करते हैं यहाँ पर अब। तो यहाँ पे मेरे कैप्टन है Sikandar Raza, vice captain Angelo Mathews, Dasun Shanaka और बैनी वाले एक अच्छे ऑप्शन है वाइस कैप्टनसी के। अब अगर आपको वीडियो छोटा दिख रहा है तो आप जूम कर सकते हो, आपको पता रहेगा यूट्यूब के ऊपर फीचर है वीडियो जूम करने का। अब मेरी मजबूरी है ऐसे वीडियो बनाना क्योंकि लैपटॉप के अंदर पूरी स्क्रीन ऐसे ऐसी दिखनी चाहिए, पर इसका जो इंटरफेस है ड्रीम इलेवन का पूरा ऐसा सीधा। तो अब देखिए यहाँ पे डिक्वेला है, राजा पक्षा है, जॉर्डन कॉक्स है, पॉलवन मैकरीन, लहरू कुमारा, डोमिनिक ड्रेक्स मैंने टीम में लिया, अव्वल दर्जे के गेंदबाज है तीनों। और फिर यहाँ पे देखें बड़ी लीग्स में अपन क्या क्या कर सकते हैं। कीपिंग सेक्शन में चलते हैं, आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस मिलेंगे। एक तो डिक्वेला है, राजा पक्षा, जॉर्डन कॉक्स। चंदीमाल को प्लेयर टू अवॉइड में रखूंगा, बहुत नीचे खेल रहे हैं और बहुत नीचे यार, कहने का मतलब वो ज्यादा नीचे हो जाता है। नंबर चार नंबर पांच के प्लेयर है ही नहीं चंदीमाल, ये कहाँ आके मिडिल ऑर्डर में हिटिंग करते हैं। अरे हिटर को रखो मिडिल ऑर्डर में, आप रवि बोपारा को ऊपर भेज रहे हो जो हिटिंग करना जानता है, आप चांदीमाल को ऊपर खिलाओ थोड़ा सा, पर टीम पता नहीं क्या क्या कर रही है, समझ के बाहर है मेरे। डिक्वेला इंपॉर्टेंट रह सकते हैं ग्रैंड लीग्स के अंदर, इवन स्मॉल लीग्स के अंदर अच्छा प्लेयर है, आते हिटिंग करता है, कीपिंग भी कर रहा था पिछले मैच के अंदर। Rajapaksa, Jordan Cox, Jordan Cox ने पिछले मैच में कीपिंग करी थी, राजा पक्षा कीपिंग नहीं कर रहे हैं तो कॉक्स इंपॉर्टेंट है। राजा पक्षा भी एक अच्छे प्लेयर है। एंजेलो मैथ्यूज का रोल बहुत अच्छा है, मेरे वाइस कैप्टन है, रीजन यही है, ओपनिंग करते हैं गेंदबाजी बैटिंग दोनों में।
शना का इंपॉर्टेंट रहेंगे। असलंका को ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हो, स्मॉल लीग में लिया हुआ है मैंने। अब यहाँ पे देखते हैं कि टॉम एबल आते हैं या हैदर अली आते हैं, देखने लायक रहेगा कौन तो यार खिलाओ किसी को तो, पर टीम पता नहीं क्या करने में लगी हुई है। नेक्स्ट प्लेयर यहाँ पे सिकंदर राजा इंपॉर्टेंट, बैनी अवल इंपॉर्टेंट है। प्रसन्न आप ले सकते हो चाहे तो, पिछले मैच में इंजर्ड हो गए थे, ये बहुत तगड़े पेन में थे। कीमा पॉल को रोटेट कर सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। सिर्फ एक प्लेयर बताऊंगा और एक प्लेयर है चतुरंगा डिसिल्वा, वेनु सरंगा का भाई है, बहुत अच्छा बॉलिंग करता है, रन भी थोड़े बहुत बना लेता है, ये भी रोटेटेबल प्लेयर है। रमरे शेफर्ड खेलते तो ले सकते हो, वंडर से खेलेगा तो मस्ट भी है, चाहे बॉल फर्स्ट चाहे बॉल सेकंड, किसी में भी बहुत अच्छा प्लेयर है वंडर से। लहरू कुमार इंपॉर्टेंट है, बॉल फर्स्ट में बॉल सेकंड में ड्रॉप कर सकते हो। पॉल वन मैकरीन दोनों पर ही अच्छा कर लेता है वैसे। नवीन खेलेगा तो ले लेना, मधुशन खेलता है बॉल फर्स्ट में ले लेना, पिछले मैच में नहीं खेला था। डोमिनिक ड्रेक्स तो दोनों पारी में इंपॉर्टेंट है। कसुन रचिता भाई आंख बंद करके पिक करना अगर खेलता तो स्टार प्लेयर है। नूर अहमद बॉल सेकंड में आप प्रीफरेंस ज्यादा दे सकते हो। लकमल दोनों पारी में अच्छा कर लेता है, ठीक है। और तो फिर और कोई प्लेयर ज्यादा बचा ही नहीं जिसको अपन ट्राई करें, ठीक है। और कोई भी फर्दर अपडेट्स है कि मैंने आपको लॉजिकली बताया, बॉल फर्स्ट बॉल सेकंड ये खेले तो ले लेना, मतलब आपको प्लेयर का रोल देखना पड़ेगा। एलपीएल के अंदर बहुत सारे प्लेइंग में चेंजेस होते हैं। पिछले मैच में देखो एक टीम जीती थी, तीन चेंजेस कर ली, तो चलता रहता है। तो देखते रहिए Stats Guruji, link of the Telegram channel मैं आपको कमेंट सेक्शन प्लस डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां पर जुड़ जाना। कोई अपडेट आएगी दे दूंगा। मैच में चार घंटे बच रहे हैं डेडलाइन को, तो देखते रहिए Stats Guruji. Love you guys, see soon, जय हिंद। ऐसे प्यार बनाए रखना, मैं अपना बेस्ट देने की कोशिश करूंगा। अभी तक लंकन प्रीमियर लीग में मैंने इतना अच्छा नहीं किया, मैं कोशिश करता हूँ और अच्छा करूँ, पर मैं कहूँगा आपको लंकन प्रीमियर लीग के अंदर आप खुद की टीम से जाए, ना कि कोई जो यूट्यूबर है उसकी टीम से, ठीक है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इसमें कुछ भी हो सकता है, अपने दिल की सुने। जय हिंद।